कि जिन अधिकारियों ने गोडी चलाकर एक किसान की जिंदगी छीन ली, पांच किसानों की आखों की रोशनी छीन ली, 433 किसान घायल कर दिये, अब उनको राश्टरपती अवार्ड से सम्मानित किये जाने की सिफारिश हरियाना की भाजपा सरकार कर रही है। कल एक खबर पड़के बड़ी हैरानी हुई, खबर में लिखा था कि हरियाना की भाजपा सरकार ने उन 6 अधिकारियों के नाम राश्टरपती मैडल के लिए दिये हैं, जिन 6 अधिकारियों ने किसानों पर गोडी चलवाने के आदेश दिये थे, उनमें 3 IPS अधिकारी हैं और 3 हरियाना सिविल सर्विस के अधिकारी हैं, समझने की बात ये है कि जिन अधिकारियों ने गोडी चला कर एक किसान की जिंदगी चीन ली, पांच किसानों की आखों की रोशनी चीन ली, 433 किसान घायल कर दिये, अब उनको राश्टरपती अवार्ड से सम्मानित किये जाने क सिफारिश हरियाना की भाजपा सरकार कर रही है, 1947 में देश को आजादी मिलने के बाद ऐसा पहली बार हुआ होगा, कि अपने ही लोगों पे गोडिया चलाने वाड़ों को सम्मानित करने की बात की जा रही है, पहले नारा दिया जाता था जै जवान, जै किसान, लेकिन अपना पेट खाली रखके पूरे देश का पेट भरने का काम किया, जिन किसानों के पूरवजों ने देश की आजादी के आंदोलन में सबसे अधिक योगदान दिया, और पूरे देश में जितने लोग फासी के फंदे पे जुले थे देश के आजादी के लिए, उसमें से प्रतिशत अकेले संयुक्त पंजाब के थे उन किसानों पर अत्याचार करने वालों को अब सम्मानित किया जा रहा है एक ये नई रिवाज हमारे देश में शुरू की जा रही है आपको याद होगा जलिया वाला बाग में जिस जनरल डायर ने हमारे लोगों के उपर गोडिय किया जाता था 1947 के बाद अब फिर से वही दोर आ गया फरक सिर्फ इतना है कि अभी एक काले अंग्रेज अपने लोगों के उपर रत्याचार कर रहे हैं और भाजपावे आरसेस की सरकार उनको सम्मानित करने की बात कह रही है हम एक बात कहना चा रहे हैं अगर ये अधिकार इतने ही वीर हैं तो क्यों नहीं इनको जम्मू के डोड़ा पुंच राजोरी में भेजा जाता वहां उनको भेजा जाए और कहा जाए कि वहां ग्राउंड पे जाके आप ऑपरेशन लीड कीजिए वहां पे अनेकों विदेशी आतंकवादी छिपे हुए हैं जिन विदेश और राजोरी के जंगलों में वहां जाके ऑपरेशन लीड करें ग्राउंड पे जाके कोडर एंड सर्च ऑपरेशन का नित्रतव करें यहां निर्दोश और निहत्य लोगों पे गोडियां चलाना कोई बहादूरी होती है क्या अपने ही लोगों के उपर जो शामती पून ख वो बिल्कुल फ्रंट से उपरेशन लीड कर रहे थे वो बहादूरी होती है वो वीरता होती है अपने ही निर्दोश और निहत्य लोगों के उपर गोडियां चलाना वीरता और बहादूरी नहीं बलकि कायरता और बुद्जिल्पना होता है अब ये देश के लोगों को तै अंदोलन होगा सिर्फ किसान अंदोलन नहीं जब कोई मजदूर अंदोलन करेंगे जब कोई करमचारी अंदोलन करेंगे तो ये सरकार गोडियों के माध्यम से उनको कुचलने आकाम करेगी और जो अधिकारी राजनेताओं के इशारों पे सरकार के इशारों पे गोडियां चलवाएंगे उन अधिकारियों को फिर सम्मानित किया जाएगा उन अधिकारियों को फिर बढ़ावा दिया जाएगा इसलिए आज जरूरी है कि पूरा देश इस मुद्दे पर एक जुठ होके इस फैंसले का विरोध करे और सरकार को ये सपष्ट संदेश दे दे कि जो अप कि सरकारों को एक सखत और संधेश जा सके आपसे गुजारिस है कि एगर इसको बचाना चाहते है तो निश्नल दस्तब को सब्सक्राइब करने के लिए राटट लटके सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें